हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं Exercise 2.2 का क्वेश्चन नंबर 7 देख लेते हैं क्या है। सबसे पहले इंट्रोडक्शन देख के आइए, then आप क्वेश्चंस करेंगे, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। डोमेन क्या है, रेंज क्या है, कोडोमेन क्या है, बहुत अच्छे से बताया हुआ है। फिर भी डाउट लगे तो आप मुझे कमेंट करके पहले वो पूछिए, then आप क्वेश्चंस कीजिए, रट्टा मत लगाना किसी चीज़ का भी, ठीक है। क्वेश्चन समझते हैं क्या है। Write the relation R equal to x comma x cube such that x is a prime number less than 10। यहाँ पे जो रिलेशन है वो x कोमा एक्स क्यूब है, मतलब पेयर जो फॉर्म होंगे x कोमा एक्स क्यूब से होंगे और x की वैल्यू जो है प्राइम नंबर लेस देन 10 लेने हैं। Write down it in roster form, तो इसको हमने रोस्टर फॉर्म के अंदर राइट डाउन करना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो रिलेशन है हमारा वो क्या है, x comma x cube such that x is a prime number less than 10। तो x की जो पॉसिबल वैल्यूज होंगी वो क्या होंगी, जल्दी बताओ। प्राइम नंबर कौन कौन से होंगे लेस देन 10, 2, 3, 5 और 7। तो इन वैल्यूज पे देखना है हमने रिलेशन, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो हम यहाँ पे बना लेते हैं इसकी रोस्टर फॉर्म, बिल्कुल इजी है। रोस्टर फॉर्म कैसे बनेगी, यहाँ पे देखो x की वैल्यू क्या क्या लेनी है, 2 3 5 7, ये x है, ये x क्यूब है, मतलब x कोमा y की फॉर्म में हमारा पेयर बनता है। तो यहाँ पे x की वैल्यू जाएंगी, यहाँ पे y की वैल्यूज। तो x की वैल्यू जब हमने 2 ली है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, 2 का क्यूब, 2 का क्यूब क्या होता है, 2 2 जा 4 2 जा 8। फिर लेंगे 3, यहाँ पे 3 ली है तो 3 का क्यूब क्या हो जाएगा हमारा 27। फिर लेंगे हम 5, 5 है नेक्स्ट वैल्यू x की, 5 का क्यूब करेंगे तो आ जाएगा 125, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा 7, 7 का क्यूब करेंगे तो 7 मल्टीप्लाई 7 मल्टीप्लाई 7 आ जाएगा 343। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमारे जो पेयर बने हैं वो क्या बने हैं, 2,8 का, 3,27 का, 5,125 का और लास्ट जो पेयर बना है 7,343 का। तो ये बन गई हमारी रोस्टर फॉर्म इस रिलेशन की, ठीक है। अब मान लिया एरो डायग्राम आ जाता, तो एरो डायग्राम हम कैसे बनाते इसका, यहाँ पे लेते हैं 2 3 5 और 7, यहाँ पे आ जाएंगे हमारी वैल्यू 8, 27, 125 और 343। ये x की वैल्यू है, ये x क्यूब की है। तो 2 से 8, 3 से 27, 5 से 125 और 7 से 343। डोमेन और रेंज पूछी गई होती तो ये सारी वैल्यूज डोमेन में आ जाएंगी, ये सारी वैल्यूज हमारी रेंज के अंदर आ जाएंगी। तो जिनसे एरो निकली है वो डोमेन, जिसके ऊपर भी एरो है हमारी वो रेंज, ठीक है। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं होगी क्वेश्चन नंबर 7 में। कोई डाउट लगे तो आप मुझे कमेंट करके पूछ ले, अदरवाइज देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 8 क्या है।
Question number eight most important question exams में बहुत बार पूछा जाता है, ध्यान से समझो क्या क्वेश्चन है। लेट ए सेट दे रखा है, उसके अंदर एलिमेंट है x comma y comma z, तीन एलिमेंट गिवन है। बी सेट है, उसके अंदर एलिमेंट है one two. Find the number of relations from A to B, तो कितने नंबर ऑफ रिलेशन यहाँ पे पॉसिबल हो सकते हैं। अब भाई ये चीज़ मैंने इंट्रोडक्शन में बताया, नंबर ऑफ रिलेशन किस तरीके से निकाला जाता है। अगर वो आप देख के आए हैं तो आप मेरे से पहले इस क्वेश्चन को कर देंगे, बिल्कुल ईजी है। तो सबसे पहले नंबर ऑफ रिलेशन निकालने के लिए दो सेट अगर हमें गिवन है, ए सेट है हमारा वो गिवन है x comma y comma z, और बी सेट जो है वो गिवन है हमारा वन कोमा टू, ठीक है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले A cross B find out करना पड़ेगा, कितने पॉसिबल पेयर यहाँ पे ए और बी के हमारे हो सकते हैं। तो क्या होंगे, यहाँ से अगर हम पिक करें x तो यहाँ से वैल्यू आएगी वन, x का रिलेशन टू के साथ भी हो सकता है x कोमा टू, फिर y का रिलेशन वन के साथ हो सकता है y कोमा वन, y का टू के साथ भी, z का वन के साथ और z का टू के साथ। ये हमारे पॉसिबल ए क्रॉस बी आ गए। समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल अच्छे से क्लियर होगा आपको, क्योंकि एक्सरसाइज 2.1 आप अच्छे से करके आ चुके हैं, देन आप इन क्वेश्चंस को कर रहे हैं। तो ए क्रॉस बी के अंदर ये आ गया हमारे टोटल पॉसिबल पेयर कितना है, मतलब ए क्रॉस बी के अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट काउंट कर लो, number of element in A cross B. अब एलिमेंट ये मत काउंट करना वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, नहीं गलत हो जाएगा। पेयर में ये one two three four five six, six बने तो इक्वल टू सिक्स। और कैसे बन सकते हैं, इसके एलिमेंट कितने थ्री, इसमें टू है, थ्री टू जा सिक्स, आगे number of element A cross B के, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखना हमने number of relation, number of relation from A to B, कितने रिलेशन बनेंगे, वो क्या होता है number of subset of A cross B. A और बी की क्रॉस प्रोडक्ट के नंबर ऑफ सबसेट जितने होंगे वही होंगे नंबर ऑफ रिलेशन। किससे निकलते हैं, टू की पावर एन से। एन क्या होगा, नंबर ऑफ एलिमेंट कितने, सिक्स, तो कितने आ जाएंगे टू की पावर सिक्स। ये आ गया number of relation from A to B. समझ में आ गया होगा, इंट्रोडक्शन में मैंने बताया है। अब भी अगर मान लो कोई बच्चा भूल गया होगा इंट्रोडक्शन के अंदर कि सर कहाँ पे बताया था, कहाँ पे बताया था, अब समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं है। कोई भी डाउट अगर लगता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत सारा शेयर कीजिए। थोड़ा सा सपोर्ट आप इस चैनल के लिए कर सकते हैं, क्योंकि मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाता हूँ, कोई फीस चार्ज नहीं करता, तो थोड़ा सा आप प्यार और सपोर्ट इस चैनल के लिए दिखा सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है यहाँ पे।
क्वेश्चन नंबर 9 की स्टेटमेंट रीड करेंगे, क्या है, let R be the relation on Z. अब जेड क्या होता है भाई, ये जेड नहीं पता होगा कुछ बच्चों को, तो भाई टेंथ क्लास के अंदर पढ़ के आए, nexaclasses से पढ़े हैं, तो फर्स्ट चैप्टर की फर्स्ट वीडियो, रियल नंबर क्या होता है, नेचुरल नंबर क्या होता है, ये सारी चीज़ें मैंने बताया हुआ है। तो जेड जो है अब आपके माइंड में आ गया होगा, जेड क्या होता है हमारा, एक इंटीजर होता है। जेड क्या होता है, integer. Defined by R equal to A comma B, A B belongs to Z, मतलब ए और बी की वैल्यू इंटीजर वैल्यू होंगी। Then A minus B is an integer, तो उन दोनों ए और बी का वैल्यू जो है, जो रिजल्ट है वो इंटीजर आना चाहिए। Find the domain and range of R, domain और रेंज बतानी है। ध्यान से समझो, रिलेशन क्या गिवन है, A comma B such that A B जो है बिलोंग करेंगे जेड से, मतलब ए और बी हमेशा इंटीजर वैल्यू होंगी, और ए माइनस बी भी ऑलवेज क्या आना चाहिए, इंटीजर। भाई वैल्यूज तो हमें नहीं गिवन है, तो डोमेन और रेंज कैसे निकालें। अब देखो एक चीज, अगर मैं आपको बोल दूं ए और बी दोनों इंटीजर हैं और दोनों इंटीजर वैल्यू को सब्ट्रैक्ट करो तो हमेशा रिजल्ट इंटीजर ही तो आएगा। समझो ध्यान से, अगर दो इंटीजर वैल्यू को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आएगा, इंटीजर ही। यही चीज लिख देनी है बस, और कुछ नहीं है। तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, we know difference between any two integer is always integer. ठीक है, तो डोमेन के अंदर क्या आ जाएंगी, डोमेन के अंदर क्या आएंगी, जो वैल्यू हम पुट करते हैं, तो कौन सी वैल्यू पुट करेंगे, हमेशा इंटीजर वैल्यू पुट करनी है, तो डोमेन में क्या आ जाएगा, जेड। रेंज देख लेते हैं, रेंज क्या आती है, ये वैल्यू डोमेन पुट करने के बाद जो वैल्यू आएगी। अब इंटीजर पुट किया है, इंटीजर में से इंटीजर सब्ट्रैक्ट किया और वैल्यू क्या आएगी, इंटीजर ही आएगी हमेशा। तो इंटीजर को हम किससे डिनोट करेंगे, जेड से। तो डोमेन भी जेड होगी, रेंज भी जेड होगी, मतलब जेड पुट करेंगे और आंसर भी हमारा जेड ही आना है, जेड में ही आना है, इंटीजर में कोई ना कोई इंटीजर ही आएगा। तो समझ में आ गया, दोनों की दोनों डोमेन और रेंज क्या होंगी हमारी, इंटीजर वैल्यू होंगी। This is the answer of this question. ये थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए, बच्चे कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं, सर इसमें तो कोई वैल्यू ही नहीं गिवन है, तो डोमेन रेंज हम कैसे फाइंड आउट करें। तो उसने बस ये पूछा है कि इंटीजर वैल्यू पुट करने के बाद इंटीजर आए, तो हमेशा हमें पता है दो इंटीजर वैल्यू का डिफरेंस हमेशा इंटीजर ही पॉसिबल होता है। तो आई होप आपको क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। कोई भी डाउट अगर आपको लगे तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you students for watching this video. Thanks.